हेलो एवरीवन, आपका अपने यूट्यूब चैनल BHARAT ENTERTAINMENT में आपका स्वागत है। दोस्तों, bsnl की तरफ से एक बड़ी खबर आ, निकल के आ रही है कि bsnl वाराणसी मंडल में 90 नए टावर खड़े करेगी जो सोनभद्र डिस्ट्रिक्ट में किए जाएँगे। तो दोस्तों, bsnl 4G अपना काम तेजी से कार्य कर रही है और bsnl 5G पे भी काम चल रहा है। तो आने वाले समय में bsnl 4G और 5G दोनों नेटवर्क अच्छे तरीके से काम करेंगे। तो bsnl पचास हज़ार से ज़्यादा 4G टावर अपग्रेड कर दिया है, तो वो 90 टावर bsnl ने वाराणसी मंडल में लगाने का निर्णय लिया है, जो दिसंबर तक काम पूरा कर दिए जाएँगे। चलिए देखते हैं इस खबर के बारे में और ये 90 टावर कहाँ पे लगेंगे। सोनभद्र के लोगों को मिलेगी हाई स्पीड इंटरनेट की सुविधा, दिसंबर तक सभी 90 टावर होंगे 4G में तब्दील। सोनभद्र में bsnl यूजर्स को जल्दी 4G network की सुविधा मिलने वाली है। bsnl ने जिले के सभी 90 टावरों को दिसंबर तक 4G प्रणाली से जोड़ने का काम शुरू कर दिया है। तो दोस्तों, सोनभद्र, यूपी के सोनभद्र डिस्ट्रिक्ट में bsnl के 90 टावर लगे हुए हैं, जिनको bsnl दिसंबर तक 4G में अपग्रेड कर देगा और उनका काम शुरू भी हो गया है। अभी तक कई गांवों में सिर्फ 2G और 3G की ही सुविधा मिलती है। 4G सेवा से ग्रामीण क्षेत्रों में mobile connectivity, e e governance, banking, tele medicine आदि सेवाओं को बढ़ावा मिलेगा और रोजगार के अवसर भी पैदा होंगे। bsnl के यूजर्स को भी अब 4G network की सुविधा मिलेगी। इसके लिए bsnl ने 4G टावर लगाने का काम शुरू कर दिया है। जिले के सभी 90 टावरों को दिसंबर के आखिरी तक 4G प्रणाली से जोड़कर उपभोक्ताओं को सेवाएँ दी जाने लगेगी। बता दें कि अब तक कई गांवों में bsnl की 2G व 3G की संचार सेवाएँ मिल रही हैं। वैसे पूरे जनपद में 36 नए टावरों के माध्यम से सेलफोन धारकों को इंटरनेट की हाई स्पीड सेवा दी जा दी जानी है। इसके लिए bsnl कंपनी के उपभोक्ताओं को सेलवन पर लगातार जागरूकता के फोन भी आने लगे हैं कि वह अपने नज़दीकी रिटेलर के यहाँ से अपना 2G व 3G का सिम कार्ड बदल लें। तो दोस्तों, कस्टमर को bsnl की तरफ से फ़ोन करके बताया जा रहा है कि आपके एरिया में bsnl का 4G आ गया है या आने वाला है, तो आप अपना कृपया करके अपना 2G और 3G का सिम 4G में अपग्रेड करा लें और हाई स्पीड इंटरनेट डाटा का आनंद लें। सोनभद्र में सर्वे का कार्य पूरा हो गया। कई गांवों को भी डिजिटल इंडिया के तहत 4G सेवा देने के लिए bsnl ने कमर कसी है। इसके लिए सोनभद्र में सर्वे का कार्य जो है वो पूरा कर लिया गया है। अब तक सिर्फ मार मारकुंडी व चुरकी क्षेत्र में 4G सेवाएँ उपलब्ध कराई गई हैं। पनगुंज, पनौरा के चिल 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 लिक गांव, कंजरिया, कन्नौरा व कोन, खलियारी, कंचनवा में वन विभाग में एनओसी मिलने पर पचपन पचपन किलोमीटर तक ओ F C optical fibre cable बिछाई जाएगी, जिससे सभी टावरों को जोड़ा जाएगा। बता दें कि केंद्र सरकार ने पिछले वर्ष देश भर के अछूते जो गांव छूटे हैं, जिनमें गांव में 4G नहीं है, गांव में 4G मोबाइल सेवाओं को पहुंचाने की परियोजना परियोजना को मंजूरी दी है। इसमें पूर्वांचल के सोनभद्र, मिर्जापुर व चंदौली जनपद को शामिल किया गया है। यह परियोजना ग्रामीण क्षेत्रों में मोबाइल कनेक्टिविटी प्रदान करने के सरकार के विजन की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम है। यह परियोजना मोबाइल ब्रॉडबैंड के माध्यम से विभिन्न ई गवर्नेंस सेवाओं, बैंकिंग सेवाओं, टेलीमेडिसिन, टेली एजुकेशन आदि के वितरण को बढ़ावा देगी और ग्राम और ग्रामीण क्षेत्रों में रोजगार पैदा करेगी। इस संबंध में वाराणसी परिक्षेत्र के वरिष्ठ महाप्रबंधक अनिल कुमार गुप्ता ने बताया कि वंचित गांवों में 4G सेवा देने के लिए ऑप्टिकल फाइबर केबल बिछाई जानी है। सभी को O F C optical fibre cable से जोड़ना पड़ेगा। तो दोस्तों bsnl के जो नेटवर्क होंगे वो फाइबर की मदद से कनेक्ट होंगे, जिसमें आपको हाई स्पीड इंटरनेट डेटा दी जाएगी। तो दोस्तों ये बहुत बड़ी खबर है कि bsnl का जो एक डिस्ट्रिक्ट सोनभद्र डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ पे bsnl का कार्य 4G का चालू हो गया है, जो वाराणसी मंडल के तहत आता है। और bsnl का सोनभद्र डिस्ट्रिक्ट में पूरे जितने भी टावर हैं उनको 4G में दिसंबर तक अपडेट कर दिया जाएगा और नए टावर भी लगाए जाएंगे जहां पे ज़रूरत पड़ेगी। तो दोस्तों bsnl की ये खबर आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं और bsnl की ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट हर खबर के लिए आपके अपने यूट्यूब चैनल BHARAT ENTERTAINMENT को सब्सक्राइब करें और घंटी को दबा के रखें और वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर करें। इसी के साथ धन्यवाद।